हेलो एवरीवन, आज है सेकंड जुलाई और आज इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं Paradeep Phosphates के बारे में। देखिए, पिछले कुछ टाइम में ना इसने बहुत अच्छी रफ्तार पकड़ी है और ऐसा नहीं है कि तेज़ी आई तब जाके मैं यहाँ पर बात कर रहा हूँ। अगर आप चैनल को रेगुलर फॉलो कर रहे हो तो अभी दो हफ्ते पहले ही जब Paradeep Phosphates का शेयर आपको फिफ्टी थ्री रुपीज़ पे मिल रहा था, मैंने वीडियो बनाकर कहा भी था कि भैया खरीदारी के मौके यहाँ पर बन रहे हैं, नज़र रखिएगा इस कंपनी के ऊपर और डेफिनेटली अच्छा पोटेंशियल है इसमें। और तब से लेकर अब तक अगर हम देखें तो ऑलमोस्ट 15 से 18 परसेंट का रिटर्न ये दे चुका है। वीडियो में बातचीत करेंगे कि यहाँ से और ऊपर जाने का दमखम है भी कि नहीं, और बड़े ब्रोकरेज हाउस ने बहुत बड़ा टारगेट दिया है यहाँ पर, तो उसके बारे में भी बातचीत करेंगे। लेकिन उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे videos हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो सिक्सटी थ्री रुपीज़ का शेयर है और पिछले एक महीने में देखा जाए तो सत्रह परसेंट की तेज़ी है। शानदार रफ्तार इसने पकड़ी है, बेहतर तेज़ी यहाँ पर देखने को मिल रही है और डेफिनेटली अच्छा खासा रिटर्न बनाकर दिया भी है। और देखो, जब तेज़ी आती है कुछ टाइम के लिए रुकता है, बड़ी रफ्तार दिखाता है, कुछ टाइम के लिए रुकता है, फिर वापस दौड़ने की कोशिश करेगा ये। अगर एक साल की बात करें तो 54 परसेंट का ग्रोथ है। इस बीच अगर आप देखोगे तो इससे पहले भी सिक्सटी एट रुपीज़ तक गया था, लेकिन उसके बाद बड़ा करेक्शन दिखाया था और पचास रुपये के नीचे चला गया, फोर्टी नाइन रुपीज़ पे गया था ये। अब तेज़ी पकड़ी है, उसके बाद अच्छी रफ्तार पकड़ी है। यहाँ पर अगर बात करी जाए इस कंपनी को लेकर तो इसका जो मार्क, इसका जो वॉल्यूम्स है वो तैंतीस लाख के आसपास ट्रेड हो रहा है, डिसेंट क्वांटिटी कहूँगा मैं इसको। और तो और यहाँ पर according to money control user hundred percent लोग कह रहे हैं खरीदारी करो, हंड्रेड परसेंट लोग कह रहे हैं बाई करो यहाँ पर। और तो और अगर आप बात करो इनके डिविडेंड की, तो हालांकि डिविडेंड पचास पैसे का इस बार ये पे करने वाला है और इनके रेवेन्यू में बहुत बड़ी तेज़ी हमने देखी। दो हज़ार बाईस फाइनेंशियल ईयर में जो रेवेन्यू उनके सात हज़ार आठ सौ करोड़ के थे वो दो हज़ार तेईस में बढ़कर तेरह हज़ार तीन सौ चालीस करोड़ रहे, तो बेहतर तेज़ी आई। प्रॉफिट भी अगर आप देखोगे तो हालांकि प्रॉफिट में डिक्लाइन आया यहाँ पर, क्योंकि मार्जिन में दिक्कत आई थी। क्योंकि देखो, जब चाइना लॉकडाउन में था, डिमांड भारत की तरफ लौटी ज़रूर थी, तो मार्जिन बहुत अच्छे मिल रहे थे। चार सौ करोड़ का इनका जो प्रॉफिट था वो घट के अब तीन सौ करोड़ हो चुका है। इवन अगर मैं इसको क्वार्टर ऑन क्वार्टर कंपेयर करूँ तो लास्ट क्वार्टर काफ़ी ख़राब रहा, जिसके चलते यहाँ पर एक गिरावट शुरुआत में हमें देखने को मिली थी। लास्ट क्वार्टर इनका ख़राब रहा था, जिसके चलते ये गिर, ये जो गिरावट है वो हमें यहाँ पर देखने को मिली थी। अगर बात करी जाए तो जो इनके रेवेन्यू बहुत तेज़ी से ग्रो कर रहे थे, आप देखो यहाँ पर एक हज़ार नौ सौ करोड़, दो हज़ार चार सौ पैंतीस करोड़, दो हज़ार आठ सौ पैंसठ करोड़, चार हज़ार चार सौ करोड़, बहुत तेज़ी आई थी इनके रेवेन्यू में। लेकिन लास्ट क्वार्टर में, मार्च क्वार्टर में गिरावट आई रेवेन्यू में, तीन हज़ार छः सौ पैंतालीस करोड़ का रेवेन्यू रहा और प्रॉफिट में और ज़्यादा बड़ी गिरावट आ गई।
जो प्रॉफिट बढ़ बढ़ कर देखो पहले 35 करोड़ था क्वार्टरली, फिर 60 करोड़, फिर 50 करोड़, लेकिन बाद में 180 करोड़, तो ये बहुत बड़ा प्रॉफिट था ये। लेकिन उसके बाद सीधा एक झटके में प्रॉफिट 10 करोड़ का हो गया इनका क्वार्टरली। तो जाहिर सी बात है भैया गिरावट आनी ही है इस ऐसे रिजल्ट्स आने के बाद, और वो हमें देखने को मिला। लेकिन देखो यार कंपनी फंडामेंटली तो अच्छी है। अगर आप देखोगे तो एक्सपर्ट जो है, these analysts expect Paradeep Phosphate to cross 100 rupees per share next 12 month। उनको लगता है कि भैया आने वाले 12 महीनों में, ठीक है, इसका शेयर 100 रुपये तक जाएगा। और कौन सा ब्रोकरेज है ये? तो Antique Stock Broking has initiate coverage on Paradeep Phosphate Limited with buy recommendation on price target of seventy sorry hundred rupees, मतलब 71% का अपसाइड आएगा, ये इनका कहना है। The brokerage believes that the post the expansion of the fertilizer capacity from 1.2 MMT to 1.8 MMT and the acquisition of Zuari Agro Goa plant, the company will not only gain market share but also turn into the more profitable platform aided by the better product mix, deeper backwards integration and better capacity utilization. तो भैया जो इन्होंने हाल फिलहाल में एक्विजिशन किया है, इसके चलते भी कहीं ना कहीं इनको पॉजिटिव माना जा रहा है। और Paradeep Phosphate is Antique preferred pick in the phosphate fertilizer space as it has one of the strongest business model support by the growth volume. तो भैया काफ़ी बड़ा टारगेट इन्होंने इनिशिएट किया है, हंड्रेड रुपीज़ का टारगेट इनिशिएट किया है यहाँ पर, जो कि बड़ी बात है, ये बड़ी बात है ये। यहाँ पर बात करी जाए कंपनी की तो देखो अभी भी इतनी तेज़ी के बावजूद भी कह सकते हैं कि महंगा नहीं है। 16 का इसका पी रेशो है, सेक्टर पी 20 का है, और इसीलिए 100% एनालिस्ट भी कहते हैं खरीदारी करो। अगर हम शेयर होल्डिंग के बारे में देखें तो प्रमोटर के पास भी अच्छी क्वांटिटी है, 56.10% प्रमोटर लेकर बैठे हैं। हालांकि बड़े-बड़े फंड हाउस भी बड़ी क्वांटिटी लेकर बैठे हैं। 17.48% है म्यूचुअल फंड के पास, 4.30% है डोमेस्टिक इंस्टीट्यूशन के पास, 5.10% है एफ आईज के पास। रिटेल्स और अदर्स की मिलाकर यहाँ पर क्वांटिटी बनती है 17.02%, जिनमें से रिटेल इन्वेस्टर्स 11.68% की होल्डिंग लेकर बैठे हैं। मतलब कि देखो प्रमोटर के पास तो अच्छी क्वांटिटी है, लेकिन इसके अलावा बड़े-बड़े जो म्यूचुअल फंड्स कह लो, डोमेस्टिक कह लो, एफ आईज कह लो, उन लोगों के पास भी बड़ी क्वांटिटी है। तो काफ़ी अच्छी क्वांटिटी, और एक्चुअली में देखो तो वो खरीद रहे हैं, ठीक है, बेच नहीं रहे, खरीद रहे हैं बल्कि ये सब, जो कि अगेन एक और अच्छी चीज़ है। देखो कंपनी है तो अच्छी, ठीक है, और अभी अगर आप देखोगे तो वापस अपने उसी हाई पे जाने की कोशिश कर रहा है जो 2022 में इसने बनाया था 68 रुपीज़ का, और मुझे लगता है कि जाना चाहिए आने वाले टाइम में।
जाना चाहिए, ये यहाँ पर वापस अटेम्प्ट करेगा, डेफिनेटली अटेम्प्ट करेगा यहाँ तक पहुँचने की। और अगर वहाँ पर पहुँच जाते तो शायद सत्तर रुपये के आसपास जाएगा, लेकिन उसके बाद थोड़ा बहुत प्रॉफिट टेकिंग आपको देखने को मिलेगा। और देखो सौ रुपये का जो टारगेट उस ब्रोकरेज हाउस ने दिया था उसका एक साल का टारगेट था, ठीक है, एक साल में। तो देखो यहाँ पर भी आपको ग्राफ ना थोड़ा बहुत वो अप्स एंड डाउन्स वाला ही देखने को मिलेगा। अगर तेज़ी दिखाएगा थोड़ा बहुत करेक्शन भी दिखाएगा, दस परसेंट भागेगा, पाँच परसेंट टूटेगा भी ये शेयर। तो नज़र रखिएगा इस कंपनी के ऊपर, अच्छी कंपनी ज़रूर है और कहीं ना कहीं मैं मानता हूँ कि केमिकल स्पेस की एक बेटर मतलब अच्छी कंपनी है, हो सकती है ये। और देखो पोटेंशियल है इसमें, ठीक है, ये सौ रुपये तक जा सकता है, ये डेफिनेटली पोटेंशियल है। तो पहली चीज़ तो है कि पोर्टफोलियो में हो तो अभी भी इसको आप कैरी कर सकते हो। लेकिन जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, तो अगेन मैं कह दूँ यहाँ पर कि ये अप्स एंड डाउन्स दिखाकर धीरे धीरे आगे बढ़ेगा ये, ठीक है। अगर आप देखो तो लंबे समय से बड़ी रफ्तार यहाँ पर दिखाई है, पिछले एक महीने में काफ़ी अच्छी तेज़ी दिखाई है, वापस गिरा, वापस अभी दौड़ने को तैयार है, एक दो दिन की शायद तेज़ी देखने को मिले, लेकिन वापस थोड़ा बहुत गिरेगा, वापस उठेगा। तो जहाँ तक बात है फ्रेश बाइंग की, आप कर सकते हो, लेकिन थोड़ी सी क्वांटिटी ऐड करना ताकि जब भी बीच बीच में जो डेंट लगेंगे, बीच बीच में जब गिरावट आती है तो आपके पास मौका हो एवरेज करने का। और टारगेट लॉन्ग टर्म का लेके चलिए, अगेन शॉर्ट टर्म के लिए मत ट्रेड करिएगा, लॉन्ग टर्म का टारगेट लेके चलिए। और लॉन्ग टर्म में पोटेंशियल मुझे लगता है कि है इस कंपनी में, तो बाकी मर्जी आपकी है। वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करें। चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। और Paradeep Phosphates लिमिटेड के बारे में आप क्या सोचते हैं वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.